बच्चे पॉजिटिव थिंकिंग करते हैं असेंबली में बैठ के सब कुछ अच्छा होता है।
दो चीज़ें हैं जिसको हम आज डिस्कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, एक है स्ट्रेस और एक है Planning. हमारे पिछले कुछ वीडियोस में हमने आपको आरएएस के मेरिट होल्डर्स से बात कराई थी। आरएएस यानी कि सिविल सर्विसेज जो राजस्थान की होती है, और उनके जो मेरिट होल्डर्स हैं जिनकी रैंक थ्री, तीन थी, आठ थी, बीस थी, उनसे हमने बात कराई थी और उन्होंने कुछ बताया था कि किस प्रकार से तैयारियां करते हैं वो।
तैयारी कैसे करें उसके लिए पहले एक योजना का निर्माण करना होता है।
देखिए, दोनों ही चीज़ें हैं। सबसे पहले आपको सिलेबस आपके मन में होना चाहिए कि क्या सिलेबस है।
आज हम एक मेडिकल और इंजीनियरिंग के इंस्टीट्यूशन के अंदर हैं। यहाँ पर क्योंकि जो बच्चे हैं उनकी एज कम होती है, मगर फिर भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि स्ट्रेस सबसे बड़ा कारक होता है सफलता से रोकने का। तो उस स्ट्रेस भरे माहौल के अंदर किस प्रकार से जो बच्चे हैं वो रिएक्ट करते हैं और जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको किस प्रकार का माहौल दे रहे हैं। तो ये जो है पड़ताल है एक तरीके से, और साथ ही के अंदर इसमें कुछ चीज़ें ऐसी भी निकलने की उम्मीद है जो आप कहीं पर भी बैठे हों आपको इसके अंदर फ़ायदा देंगी, आपको अपना लक्ष्य निर्धारण करने में और अचीव करने में मदद करेंगी। तो चलिए देखते हैं इस बड़े जो इंस्टीट्यूट है यहाँ पर इस समय क्लास ऑफ है और सात बजने को हैं, और इस समय बच्चे क्या कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं। ये असेंबली का समय है।
कवि कोविद कहि सके कहाँ ते तुम उपकार सुग्रीव कीना राम मिलाए राजपद दीना तुमरो मंत्र विभीषण माना।
तो आमतौर पर किसी भी स्कूल में असेंबलीज जो होती हैं सुबह के समय होती हैं, फॉल इन करते हैं सारे बच्चे और उसके बाद में अपनी अपनी क्लासेस लगाते हैं। मगर यहाँ पर इस समय क्लासेस सब पूरी हो चुकी हैं और क्योंकि जो कोचिंग वाली क्लासेस होती हैं काफ़ी लंबी होती हैं, घंटे भर की होती हैं, उसके बाद में यहाँ पर जो असेंबली है बताया है कि सभी के सभी बच्चे यहाँ पर इकट्ठे होंगे और यहाँ पर कुछ चर्चाएं होंगी, दिन भर के बारे में जो मसले हैं उनके बारे में डिस्कशन किए जाएंगे।
मैं आपसे एक अपील करना चाहता हूं, as a mentor, as a guardian, आप एक डायरी लिखना स्टार्ट करें। एकदम बुलंद बाजें और डाउन काउंट का हमारा नीचे लगता है। छोटी छोटी समस्याओं का समाधान इस स्टेज पे होना है।
तो अभी-अभी असेंबली के अंदर हमने देखा था कि किस तरीके से बच्चे वहाँ पर बैठे थे और पूरा जो दिन है, दिनचर्या है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो हमारे पास में कुछ बच्चे हैं, पहले हम जानते हैं। बेटा आप कहाँ से आए हो?
गुड़गांव से।
गुड़गांव से। क्या नाम आपका?
प्रवेश कुमार।
प्रवेश, ये बताओ जैसे मेडिकल हो या आप मेडिकल के हो, इंजीनियरिंग वाली साइड में हो? हाँ, इंजीनियरिंग के हो।
इंजीनियरिंग साइड।
तो स्ट्रेस है क्या, ये आपको लगता है कि इसमें स्ट्रेस वाली बात है सिलेक्शन के लिए, पढ़ाई के लिए? क्या फील होता है आपको दिन भर के अंदर?
नहीं, इसमें कोई स्ट्रेस वाली बात नहीं है।
अच्छा,
सारी बात मेहनत के ऊपर है बस।
मतलब ये बहुत अच्छा है, आपसे बात सुनकर बहुत अच्छा लगा कि स्ट्रेस आप नहीं ले रहे हो।
नहीं।
और ये एक चीज़ मैं जानना चाह रहा हूँ, अभी हमने जैसे ये असेंबली देखी थी, स्कूल्स के अंदर ये असेंबली जो होती है वो सुबह के टाइम में होती है, यहाँ पे शाम के टाइम में होती है। असेंबली में आने में आपको कैसा लगता है?
असेंबली में आने से बहुत अच्छा फील होता है, एक पॉजिटिव एनर्जी मिलती है।
बहुत अच्छा।
अंजू यादव।
तो अंजू बेटा ये बताइए कि जैसे शाम के टाइम में जैसे यहाँ पर असेंबली होती है, यहाँ पर कई सारी चर्चाएं होती हैं, इसमें क्या-क्या चीज़ें रहती हैं असेंबली के अंदर?
असेंबली में बॉस किसी को भी मतलब बॉस मोटिवेट करते हैं बच्चों को, बच्चों के लिए पढ़ाई के लिए अच्छी वो मिलती है, बच्चे पॉजिटिव थिंकिंग करते हैं असेंबली में बैठ के, सब कुछ अच्छा होता है, पूरा माइंड का मतलब प्रेशर नहीं होता असेंबली में बैठते हैं तब बच्चों को।
आप कहाँ से आए हो बेटा?
हरियाणा, रेवाड़ी हरियाणा।
अच्छा, रेवाड़ी से आप आए हो। तो जैसे हरियाणा के जैसे स्कूल्स हैं, या स्कूल्स चाहे हरियाणा के हो चाहे कहीं पे भी हो, असेंबली सुबह के टाइम में होती है, शाम के टाइम में जो असेंबली होती है, इसको आपको कैसा लगता है करने में?
बहुत अच्छा फील होता है, माइंड फ्रेश हो जाता है, रात को पढ़ते हैं तब अच्छा फील होता है, फ्रेश फ्रेशनेस के साथ पढ़ाई होती है।
अच्छा, ऐसा लगता है कि जैसे दिन भर में शाम तक की आपकी क्लासेस हैं और क्लास के बाद में असेंबली होती है, तो उसके बीच के अंदर जैसे सारों के साथ में बैठना, ओम का उच्चारण भी कर रहे थे हमने देखा था, तो उससे आपको मतलब एनर्जी मिलती है आपको?
बहुत पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, अच्छा फील होता है।
और इसी बीच के अंदर मैं ये पूछता हूँ कि जैसे आप घर, मम्मी की याद आती है, पापा की याद आती है, किसकी ज़्यादा याद आती है घर में?
घर में मम्मा की याद आती है। वैसे तो बॉस किसी को याद नहीं होने देते, बॉस हमारे पे, पेरेंट्स की तरह ही एज अ गार्जियन ट्रीट करते हैं हमें, बहुत अच्छा फील होता है, घर वालों की इतनी याद नहीं आती।
सोते सपना देखता है कि मुझे हिंदुस्तान टॉप करना है। सपना देख लो ना यार, सपना देखना ना, देख लो ना सपना। या तुम बारहवीं क्लास में पढ़ते थे, क्या सपना देखा था हिंदुस्तान टॉप करना बोर्ड में?
सर मेरा नाम अंकिता।
अंकिता बेटा कहाँ से हो आप?
मैं जयपुर से हूँ।
जयपुर से हो आप।
अलग चीज़ देखो तो यहाँ पे कैंप लगता है बच्चों के लिए, बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही बेनिफिट होता है। एक शाम को असेंबली होना और जो हमारे बॉस हमें इतना मतलब कि वो करते हैं अंदर से कि हाँ बहुत अच्छा लगता है। मेरी शाम को क्लासेस होती हैं, मैं आती हूँ तो बहुत अच्छा अच्छा फील होता है, एकदम माइंड फ्रेश हो जाता है। रात को फिर पढ़ाई करने का मन करता है। बच्चा जब सात बजे क्लास छोड़ के आ रहा है, जब वो अटेंड करते हैं तो उसका माइंड फ्रेश होता है। और बहुत मतलब बहुत स्पेशल स्पेशल चीज़ें हर मोमेंट पे हर दिन मतलब रोज़ ना कुछ अच्छे थॉट्स हमें देते रहते हैं, जिससे हमें बहुत ही MOTIVATIONAL चीज़ें मिलती हैं और बहुत पावर मिलती है कि हाँ हमें कुछ अच्छा और करना है और अच्छा करना है। मतलब मन में ये फीलिंग आती है कि हाँ और अच्छा करना है।
तो श्रेयांश वैद्य अहमदाबाद से आए हैं, काफ़ी दूर है यहाँ से, काफ़ी दूर पड़ता है। बेटा यहाँ पर इतना दूर पे आप आए हो, Planning जो है वो ज़रूरी है, तो Planning के लिए आप क्या करते हैं? आप
मैं Planning के लिए तो कुछ नहीं करता, पर यहाँ पे एक्चुअली क्या अहमदाबाद में मैं टाइम नहीं दे पाता था पढ़ाई को। स्कूल का हो जाता था, फिर मैं एक दो घंटे पढ़ता था, ज़्यादा नहीं पढ़ पाता। पर यहाँ पे क्या एग्जैक्ट शेड्यूल बन जाता है, मैं टाइम टू टाइम स्टडीज़ को पढ़ाई अच्छे से कर पाता हूँ, इसीलिए। अभी जैसा कि आपने देखा, सर ने बताया होगा, हमें पूरा शेड्यूल बताया, तो उसको हम अगर फॉलो करें ना तो बिल्कुल सही रहता है हमारे लिए। और स्ट्रेस की बात करें तो स्ट्रेस तो है ही नहीं, खाली पढ़ाई में ध्यान दे और बस मेहनत करें, अपने आप हो जाएगा सब कुछ।
मतलब स्ट्रेस की बात करें और स्ट्रेस नहीं है, जबकि ये बोला जाता है कि जो पढ़ाई लिखाई है, जो खासकर कोचिंग है, उसके अंदर स्ट्रेस रहता है, घर से स्ट्रेस रहता है, पेरेंट्स का स्ट्रेस रहता है, इधर स्ट्रेस रहता है, कैसे मैनेजमेंट कैसे करोगे?
एक्चुअली मेरे तो क्या पेरेंट्स का प्रेशर है ही नहीं मुझ पर। उन्होंने कहा है बस तुझे जाके मेहनत करनी है और अपने आप सिलेक्शन तो हो ही जाना है, अगर मेहनत करेंगे तो होना ही है वो तो।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही अच्छे। जो श्रेयांश के पेरेंट्स ने जो बात बताई है वो बहुत ही वो वाली बात बताई है जो हम अलग-अलग एस्पिरेंट्स के मेरिट होल्डर से पूछते रहते हैं कि आप सिर्फ मेहनत के ऊपर ध्यान दीजिए और स्ट्रेस बिल्कुल नहीं करिए। और साथ ही के अंदर जो आपका जो पूरा पढ़ाई लिखाई का जो सिस्टम है, आपका जो सिलेबस है, उसको प्लान करके रखिए।
फ़िलहाल तो मेरी एक ही Planning है कि जो हमें क्लास में पढ़ाया जाता है, फाइव आवर्स का लेक्चर होता है हमारा, जो हमें क्लास में पढ़ाया जाता है उसको हम हॉस्टल में जाके वापस रिपीट कर लेते हैं। तो रिवाइज़ करने से क्या हमें बहुत हेल्पफुल मिलता है एग्ज़ाम के टाइम।
तो ये हमने कुछ बच्चों से बात करी और आज हम जो चीज़ जानने के लिए आए थे स्ट्रेस की और Planning की, तो इन दोनों चीज़ों के लिए यहाँ पर एक माहौल देखने को मिला और साथ ही के अंदर बच्चों का जो रिस्पॉन्स है उसको देखकर भी ये साफ पता पड़ता है कि फ़िलहाल इन बच्चों के चेहरे के ऊपर कोई भी किसी प्रकार की थकान नहीं है और ये शायद इस कोचिंग के अंदर जहाँ पे ये पढ़ रहे हैं उनके लिए एक सक्सेस है। आने वाले समय के अंदर ये उसका सक्सेस का कारण रह सकते हैं। जुड़े रहिए हमारे साथ में, क्योंकि इस प्रकार के जो और इन्वेस्टिगेशंस हैं उसको हम निरंतर कर रहे हैं और इससे आपको भी कुछ ना कुछ मिलेगा सक्सेसफुल होने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।